हेलो पैसेंजर्स, आई होप आप सभी अच्छे होंगे। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि दायोन देख लेती है योनगे को रेफ्रिजरेटर ले जाते हुए, जिसमें उस साइको कलिक की लाश है। एपिसोड के स्टार्टिंग में ही हमें इंट्रो में मिल जाता है हिंट कि ये सीरीज़ अब Fantasy और Mystery वाला होगा। अगर आपने फर्स्ट एपिसोड अभी तक नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो पैसेंजर्स अपनी अपनी सीट बेल्ट टाइट कर लीजिए और चलते हैं एपिसोड टू की एक्सप्लेनेशन के सफ़र पे। एपिसोड टू के स्टार्टिंग में एक औरत को टीवी देखते हुए दिखाया गया है और फिर सीन शिफ्ट होता है। पास्ट में यूनगे अपनी बहन के साथ एक शो टैलेंट में जाते हैं। वहाँ वो सबका परफॉर्मेंस देखते हैं और जब उनकी बारी आती है तो शो का एंकर उनसे पूछता है कि उन लोगों में ऐसा क्या टैलेंट है, जिस पे यूनगे की बहन बताती है कि वो आपस में एक दूसरे की इमोशन दूर रह के भी समझ लेते हैं। शो में वो एक साथ सिमिलर वे में रॉक पेपर सीजर खेलते हैं और हम व्यूअर यूनगे को इस बात से शर्मिंदा होते हुए देखते हैं क्योंकि वो उस यूनिक एबिलिटी को बिल्कुल पसंद नहीं करता था और स्कूल में सब उनको इसी बात से चिढ़ाते थे। पार्क में यूनगे के फादर उसे समझाते हैं कि ये कुछ स्पेशल रीज़न की वजह से तुम्हें मिला है, तो इस बात पे दुखी ना हो। एट प्रेजेंट सीन में यूनगे को ऐसा फील होता है जैसे कोई खतरे में है और जस्ट अपोजिट दायोंग की सिचुएशन थी, इसी वजह से यूनगे को अजीब लग रहा था और जब वो बाहर जाकर देखता है तो उसको कोई नज़र नहीं आता। नेक्स्ट सीन में हम हुआंग को देखते हैं जो कि डाउट करती है दायोंग पे कि वो स्टेशन क्यों आई थी और बिना कुछ बोले ही चली गई। वहीं दूसरी तरफ दायोंग को पता था कि अब वो लाश यूनगे के रेस्टोरेंट में है। अब वो और घबराने लगती है। बाहर रह के वो उन पे नज़र रखती है, पर यूनगे को शक होता है तो वो बाहर निकल कर दायोंग से पूछता है कि इतनी रात को वो क्या कर रही है। दायोंग बहाने बना के उनके रेस्टोरेंट में घुस जाती है, ये कह के कि वो बस हालचाल पूछने आई है, पर दायोंग का ध्यान बार बार उस रेफ्रिजरेटर पे जाता है। यूनगे और उसका दोस्त सवाल पे सवाल पूछते हैं और दायोंग बात घुमाने लगती है। यूनगे दायोंग का हाव भाव समझ जाता है कि वो कुछ छुपा रही है क्योंकि उसका चेहरा का रंग उड़ चुका था और हाथ कांप रहे थे, उसे पसीना भी आ रहा था। दायोंग दूर से देखती है कि रेफ्रिजरेटर का डोर ओपन हो रहा था और यूनगे को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए उसे पीछे धक्का देती है और डोर क्लोज कर देती है, बट वो मोमेंट थोड़ा स्ट्रेंज बन जाता है और उसका दोस्त भी देखता रह जाता है। दायोंग अचानक से यूनगे को आई लाइक यू बोलती है और कहती है कि यही बताने वो यहाँ आई है। हम एपिसोड टू का यहाँ टाइटल देखते हैं। यूनगे और उसका दोस्त जब कार से अपने घर जा रहे होते हैं तब उसका दोस्त उसे अपनी बातचीत करता है और अपना एक्सपीरियंस बताता है। वहीं यूनगे को लगता है कि दायोंग झूठ बोल रही है और मन में सोचता है कि अगर ये बात ज़रा भी सच है तो वो क्या करेगा इफ़ दायोंग उसकी बहन निकली तो। यहाँ से एपिसोड टू स्टार्ट होता है। यूनगे अपने घर आता है, डाइनिंग टेबल पे उसके लिए खाना रखा होता है। वो अंदर कमरे में अपनी मम्मी को देखता है जो कि वही औरत है जिसे एपिसोड के स्टार्टिंग में टीवी देखते हुए दिखाया गया है।
वो वही टैलेंट शो में योनगे और उसकी बहन को देख रही होती है। योनगे और उसकी मम्मी की आपस में अच्छी बॉन्डिंग दिखती है। यहाँ सीन दायोन पे शिफ्ट होता है। यहाँ उसे वही इंसिडेंट याद आता है कि कैसे उस साइको की लाश रेफ्रिजरेटर में डाल दी है और अभी योनगे को वो आई लव यू बोल चुकी है। इवन नीचे घर में उसकी मम्मी और दादी ज़ोर ज़ोर से बात कर रहे होते हैं और दायोन नीचे जाती है, जिस पे उसकी मम्मी उस इंसिडेंट को लेके काफ़ी उस पर गुस्सा करती है। यहाँ दोनों के बीच आर्ग्यूमेंट्स होता है। बाहर तक ये बातें ना जाए इसलिए उसकी दादी टीवी ऑन कर देती है। दायोन बोलती है कि अब वो खुद से सब कुछ हैंडल कर लेगी। यही सब डिस्कस हो ही रहा होता है कि दादी अंदर किचन से बेलन में क्लोथ लपेट के बाहर जाने लगती है, जिसे देखकर दायोन और उसकी मम्मी उन्हें रोकने के लिए बाहर जाती है। बट दादी रेस्टोरेंट जाके वहाँ की डोर तोड़ देती है और कोई उन्हें ना देखे इसीलिए वो भाग जाते हैं। फिर हिम्मत करते हुए वो डोर को ओपन करने जाते हैं, पर कोई ना कोई उन्हें आता नज़र आता है, कभी वैन तो कभी पुलिस। ऐसा करते करते सुबह हो जाता है। यहाँ दायोंग एक फ्रेज़ कहती है कि चार्ली चैपलिन ने एक बात कही थी कि ज़िंदगी एक मजाक है अगर आप उसे दूर से देख रहे हैं तो, और अगर आप नज़दीक से देखोगे तो ज़िंदगी ट्रेजेडी है। मॉर्निंग में दायोंग सोने जाती है, देखती है कि उसके हाथ और कमर में चोट लगा है, उसी रात के इंसिडेंट का था वो। वो बहुत रोती है, जिसे यूनगे को भी फील होता है और वो भी रो रहा था। फिर दायोंग रेडी होके नीचे आती है, जहां उसकी मम्मी और दादी बात कर रहे हैं कि अगर वो रेफ्रिजरेटर नहीं मिला तो उस रेस्टोरेंट वाले को भी मार देंगे। ये सब दायोंग सुन लेती है और उनसे पूछती है कि आप लोगों के साथ ऐसा भी कुछ पहले हुआ है क्या? सब एक दूसरे को देखते हैं कि तभी वहाँ मोहल्ले की आंटी आके बताती है कि न्यू सीसीटीवी कैमरा लगा है, जिसे देखने दायोंग उसकी मम्मी और दादी बाहर जाते हैं। वहाँ का सिक्योरिटी इंचार्ज बताता है कि सीसीटीवी क्लियरली सब कुछ रिकॉर्ड करेगा और अब कोई क्राइम नहीं होगा, और अगर हुआ भी तो जल्दी पकड़ आ जाएगा। एक औरत कहती है कि ये सीसीटीवी कैमरा लास्ट नाइट क्यों नहीं लगा, जिस पे उसका हस्बैंड बात काटते हुए बोलता है कि अगर पहले लगा होता तो डोर किसने तोड़ा ये पता लग जाता। तभी दायोंग की मम्मी पूछती है कि ये सब कब स्टार्ट होगा, मतलब कि सीसीटीवी कब स्टार्ट होगा। तो कंट्रोलर उन्हें बताता है कि अभी इंस्टॉल हुआ है तो तुरंत स्टार्ट हो जाएगा। तभी यूनगे आता है और दायोन को देखता है, बट वो अपने आप को छुपाने लगती है। इसी बात को यूनगे और उसका दोस्त डिस्कस करते हैं कि तभी दायोन उनके डोर के बाहर एक्सरसाइज करने की एक्टिंग करती है। नेक्स्ट सीन में यूनगे और उसका फ्रेंड मार्केट जाते हैं, जहां उन्हें दायोन की मम्मी और दादी मिलते हैं। उन्हें लंच के लिए वो इनवाइट करते हैं। यूनगे मना करता है, पर तब भी वो उनको टाइम से आने को कहते हैं।
फिर अगले ही सीन में वो दायोन के यहाँ लंच करने आते हैं। अब यहाँ पर दायोंग और उसकी मम्मी ये स्ट्रेटजी बनाते हैं कि उनको वो खूब पिलाएंगे और तब तक पिलाएंगे जब तक वो टल्ली ना हो जाए और उनके रेस्टोरेंट में जाकर उस लाश को निकाल लेंगे, बट उनका प्लान फेल हो जाता है। योनगे मना कर देता है ड्रिंक से। फिर दायोंग की मम्मी बातों बातों में थोड़ा उलझाने की कोशिश करती है, बट यहाँ फिर से वो फेल हो जाती है। दादी यूनगे से उनके बनाए गए खाने का रिव्यू मांगती है एज अ शेफ़, जिस पे यूनगे का दोस्त उसको रोकता है, बट जब यूनगे स्टार्ट होता है बोलना तो दायोंग की मम्मी को गुस्सा आ जाता है क्योंकि यूनगे उस खाने में कमी निकालने लगता है। तभी वहाँ पर वांग आती है अपने कोवर्कर के साथ और दायोंग से सवाल करती है। ये सब सुन के सारे लोग नर्वस होने लगते हैं। दायोंग भी घबरा जाती है, पर यूनगे वहाँ सिचुएशन हैंडल कर लेता है। यूनगे देख लेता है कि दायोंग के साथ कुछ हुआ था लास्ट नाइट, क्योंकि वो उसके हाथ में चोट देख लेता है और उससे पूछता है कि क्या हुआ है, जिस पे दायोंग बोलती है I am okay. But यूनगे ये देखकर अच्छा नहीं लगता और वो दायोन को हॉस्पिटल ले जाता है। आते टाइम दायोन बताती है कि सारे रिपोर्ट्स नॉर्मल है, बस थोड़ा सा फ्रैक्चर हुआ है, बट वो भी ठीक हो जाएगा। जिस पे यूनगे समझाता है कि जिसने भी ये सब किया है उसे, उससे तुम दूर रहो और वो तुम्हारा बॉयफ्रेंड हो या फैमिली वाला ही क्यों ना हो। दायोन पूछती है कि अगर तुम्हारे साथ ऐसा कुछ होता तो तुम क्या करते, तो वो कहता है कि अगर उसकी बहन के साथ ऐसा कुछ होता तो वो उस कल्प्रिट को जान से मार देता। नेक्स्ट सीन में यूनगे कुछ काम कर रहा होता है, तभी उसका ध्यान रेफ्रिजरेटर पे जाता है और वो उसको ओपन करके देखता है और ये सारा सपना दायोन देख रही थी, जिससे वो घबरा जाती है। अगली सुबह जब यूनगे का दोस्त रेस्टोरेंट ओपन कर रहा होता है तो उसकी दायोन की मम्मी और दादी पासकोड पे नज़र रखते हैं, पर अभी तक यूनगे ने रेफ्रिजरेटर खोला ही नहीं था। वहीं दूसरी तरफ दायोंग इंटरनेट पर उस इंसिडेंट से रिलेटेड केसेस सर्च करती है जिससे वो बेगुनाह साबित हो सके और रोज़ पुलिस स्टेशन जाती है, बट वो अंदर जा नहीं पाती डर के मारे। ये सब वो पुलिस वाला नोटिस करता है। अब हुआंग और उसका बॉयफ्रेंड पेट्रोलिंग के टाइम पुरानी बातें याद करते हैं कि पास्ट में उनका स्वीट रिलेशनशिप कैसा रहा। तभी उन्हें एक मैसेज मिलता है कि अपार्टमेंट में किसी का मर्डर हुआ है। दायोंग अपने पुराने रेंट वाले अपार्टमेंट जाती है जहां उसे एक पार्सल मिलता है जिसे वो ओपन करके देखती है तो उसे वही गिफ्ट मिलता है जो वो साइको दिया करता था। वो उस बॉक्स को देखकर डर जाती है और उसे डस्टबिन में फेंक देती है।
वहाँ से उसको कुछ लोगों से पता चलता है कि सामने वाले अपार्टमेंट में किसी का मर्डर हुआ है। वो उस जगह जाकर देखती है तो उसे याद आता है कि उसका कलीग यानी वो साइको उसी अपार्टमेंट में रहता था। उस अपार्टमेंट से जब बॉडी निकाली जाती है तो गलती से दायोन का हाथ उस बॉडी से टकरा जाता है, जिससे वो डर जाती है। यही फीलिंग यूनगे को भी होता है। वो तुरंत दायोन के घर पूछने जाता है, बट वो वहाँ नहीं मिलती। अब योनगे बाहर जाता है उसको ढूँढने। दायोंग रास्ते में न्यूज़ सुनते हुए जाती है कि बहुत सारे लोग सेक्सुअल असॉल्ट और स्टॉकर के लिए पुलिस में रिपोर्ट करते हैं और कुछ लोगों का मर्डर भी यही सारे रीजंस की वजह से हो जाता है। ये सब सुनते हुए जब वो आ रही होती है कि तभी योनगे उससे मिलता है और उसका हाल पूछता है। दायोंग घर आती है और घर पर उसे कोई नहीं मिलता। रूम जाके वो अपनी मम्मी का लेटर पढ़ती है जिसमें लिखा रहता है कि वो अपने आप को पुलिस के हवाले सरेंडर कर रही है, जिसे पढ़ दायोन भागती है पुलिस स्टेशन की ओर और वहाँ पुलिस स्टेशन में दादी कन्फेस करती है कि वो किसी का मर्डर कर चुकी है। तभी दायोन की मम्मी आती है और दादी को देख के शॉक हो जाती है। बात को संभालते हुए वो उनको वहाँ से ले जाती है ये कह के कि दादी का पास्ट बहुत ख़राब रहा है, उनके हस्बैंड उन्हें हमेशा मारते थे, इसलिए उन्हें ऐसे सपने आते हैं। तभी दायोन भी आती है पुलिस स्टेशन। वहाँ से वो तीनों बाहर निकलते हैं और बहुत रोते हैं क्योंकि एक दूसरे को वो बचाने के लिए खुद को वो सेक्रीफाइस कर रहे थे। अगली सुबह वो पुलिस ऑफिसर दायोन की मम्मी से सवाल करता है कि आखिर वो क्यों आए थे पुलिस स्टेशन। ये सुनकर दायोन की मम्मी बात टाल देती है। वहीं दूसरी तरफ दायोन यूनगे की हेल्प करती है सामान शिफ्ट करने में और रेस्टोरेंट के अंदर जाती है, जहां वो बातों बातों में यूनगे और उसके दोस्त से डेट ऑफ बर्थ पूछती है फ्रेंडशिप के लिए। बट यूनगे शर्त रखता है कि वो तभी बताएगा जब वो उसके साथ रॉक पेपर सीजर खेलेगी। दायोन मान जाती है और दोनों खेलना स्टार्ट करते हैं। जितनी बार वो ये करते हैं उतनी बार वो दोनों का सेम आता है। यूनगे को पुरानी बात अपनी बहन की याद आती है। एट प्रेजेंट दायोन को यकीन नहीं होता कि जितनी बार वो खेले हर बार मैच ड्रॉ हुआ है। यूनगे सोचता है क्योंकि उनके इमोशन सेम कनेक्ट कर रहे हैं, इसीलिए ना कोई हारा और ना ही कोई जीता। वहीं दूसरी सीन में पुलिस ऑफिसर पुरानी फाइल ओपन करता है जिसमें यूनगे की बहन का रिपोर्ट था। वही ऑफिसर यूनगे से मिलता है और पूछता है कि वो इस जगह क्यों आया है। यूनगे जवाब में कहता है कि यहाँ का रेंट सस्ता है इसलिए वो यहाँ आया है और मन में सोचता है कि सब झूठ बोलते हैं। यहाँ पास्ट का सीन दिखाया जाता है जहाँ कुछ रिचुअल्स हो रहे होते हैं यूनगे की बहन को ढूंढने के लिए। वो शमन बताती है कि कल्प्रिट यही आसपास है। ये सारा सपना यूनगे की मम्मी देख रही होती है।
ह्यूनगे जब घर आता है तब उसकी मम्मी बहुत सुनाती है और बोलती है कि यूनगे के वजह से ही आज वो अपनी बेटी खो दी। उससे मांगती है कि वो उसको कहीं से भी ढूंढ कर लाए। ये सुन के यूनगे भी रोता है और अपने कमरे में बहन को याद करता है, जो उससे पूछती है कि क्या तुम ठीक हो, जिस पे यूनगे कहता है कि I am okay. यहाँ दायोन कहती है कि सबसे ज़्यादा झूठ बोलने वाला सेंटेंस है I am okay. दायोन चुपके से यूनगे के रेस्टोरेंट जाती है क्योंकि गेम खेलने के कारण उसको डेट ऑफ बर्थ पता लग गया था। अब वो डोर का वही पासवर्ड ओपन करती है और वो खुल भी जाता है। अंदर जाके वो रेफ्रिजरेटर को खोलती है और दंग रह जाती है क्योंकि उसमें लाश नहीं थी। तभी यूनगे बोलता है कि क्या वो उसे वो चीज़ मिला जिसे वो ढूंढ रही है। दायोन पलट के देखती है। यूनगे सोचता है कि अब क्या झूठ बोलने वाली है ये। वेल, बहुत सस्पेंस चल रहा है इस Drama में, नो डाउट, और एक्साइटमेंट लेवल भी बढ़ गया है ये जानने के लिए कि आखिर लाश कहाँ गई और ह्यूनगे की बहन के साथ हुआ क्या था। आने वाले एपिसोड में बहुत सारी चीज़ें रिवील होंगी। तो पैसेंजर्स, अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और SUBSCRIBE करें और मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए with lots of love, bye bye.